तो हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। तो भाई आज की जो वीडियो रहने वाली है हमारी TVS Phoenix के ऊपर। TVS की फिनिक्स 125 सीसी की गाड़ी है और 2017 में बंद हो चुकी है ये गाड़ी, पहले आया करती थी। और जिनके पास भी ये गाड़ी है ना, गाड़ी की तरफ से कोई दिक्कत नहीं है लोगों को, लोगों को इशू होता है स्पेयर पार्ट को लेके, स्पेयर पार्ट नहीं मिलते हैं। तो भाई ये आज की वीडियो उसी टॉपिक के ऊपर है कि स्पेयर पार्ट आपको जो ऑनलाइन मंगाते हो ना, उनकी जेन्युइनिटी क्या होती है, क्या वो सही होते हैं, क्या कुछ जो रहने वाला है, उसी टॉपिक में मैं आपको कुछ थोड़ी बहुत नॉलेज देने वाला हूँ। जो मेरे को पता है वो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और पार्ट्स कहाँ से मंगाने हैं ना, वो मैं आपको आई बटन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो कि आपको किस तरह से इसके पार्ट बाई करने हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे मैं आपको गाड़ी के पास लेके चलता हूँ। जो जो चीज़ें मैंने मंगाई थी ना, वो सारी चीज़ें मैंने गाड़ी में इंस्टॉल कर दी है। कुछ चीज़ें मेरे को नहीं मिली इस, इस कलर की, तो मैंने अदर कलर की मंगा के उनको पेंट कराया है। वो क्या है मैं आपको गाड़ी के पास लेके चलता हूँ और सारी चीज़ें वहाँ पे आपको एक एक चीज़ें क्लियर कर देता हूँ। क्या क्या चीज़ें है भाई, ये सारी चीज़ें आप देख लो। ये इसका कंप्लीट असेंबली पूरी हेडलाइट वाली, और ये इसका पीछे वाला कवर है, ये हेडलाइट है, और ये स्पीडोमीटर का कवर है। और छोटी चीज़ें जो आपको नहीं मिलती है वो मैं आपको एक बार यहाँ से बता देता हूँ। भाई ये पार्ट है हमारा, ये छोटा सा पार्ट है, ये मिलता नहीं है। और इसका पार्ट नंबर आप देख लो, इसको ग्रूमेंट कवर बोला जाता है, ये देख लो, इसका पार्ट नंबर आप चेक कर लेना। ये छोटी सी मैंने संभाल के रखी है, टूटा हुआ है, ख़राब हो रखा है, तो ये है। और ये जो हमारा पार्ट नंबर रहने वाला है, ये जो रहने वाला है, इसका मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। ये वाला जो लोगो है, TVS का लोगो, ये इसका पार्ट नंबर है, ये देख लो। और ये स्पीडोमीटर कवर है हमारा ऊपर वाला, ये हेडलाइट है, ये जानते हो, ये हेडलाइट के पीछे वाला कवर है। और ये हमारी पूरी कंप्लीट हेडलाइट हाउसिंग है, और हाउसिंग के ऊपर ये हमारा वाइज़र है। कंपनी की तरफ से इसमें ऐसा वाला लोगो आया करता था, इसको मैंने रिप्लेस कर दिया दूसरे के साथ। तो भाई ये है कुछ लगने के बाद। और ये वाइज़र है, कंपनी से ये स्टॉक आता है, यहाँ पे स्टिकर था TVS का जो हटा दिया मैंने, ये थ्री डी लोगो लगा दिया उसकी जगह। बाकी बात करते हैं, हमारा ये पूरा कंप्लीट एक सिंगल पीस है। ये नीचे वाला हमारा ये वाला जो हिस्सा है ये अलग से आता है। इस पर ग्राफिक्स इसलिए नहीं है क्योंकि इसको मेरे को, मैंने आपको बताया कि ये वाला कलर मेरे को मिला नहीं था, ब्लैक कलर मिल नहीं रहा था, ग्रीन और वाइट मिल रहा था। तो फिर मैंने सोचा कि अपन वाइट कलर का ले लेते हैं। वाइट को मैंने फिर स्टिकर हटा के इसको ब्लैक में पेंट करवा दिया। तो ये कुछ ऐसा सा रहने वाला है। और भाई ये बिल्कुल जेन्युइन है, ओरिजिनल है, फियाम कंपनी की आती है TVS के अंदर। इसकी भी मैंने वीडियो बना रखी है, आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप चेक कर लेना इसको। बाकी ये सारी चीज़ें मैंने गाड़ी में लगा दी है। और इधर से मैं आपको एक बार बताऊँ तो लुक कुछ ऐसी सी दिख रही है, विदाउट ग्राफिक्स भी है, लेकिन बुरी नहीं लग रही है, अच्छी लग रही है। जैसे आजकल ट्रेंड है और कंपनियां भी दे रही है गाड़ियाँ, ग्राफिक्स वगैरह दे नहीं रही है, सिंपल एक कलर में दे रही है, तो उसके हिसाब से कॉम्बिनेशन अच्छा लग रहा है। क्योंकि इस पर भी कोई ग्राफिक्स नहीं है, इस पर भी कोई ग्राफिक्स नहीं है। पीछे कंपनी ने जो ग्राफिक्स दिए इधर से इधर लगे हुए हैं, बिल्कुल स्टॉक गाड़ी, पीछे से कुछ भी नहीं है। ये वाला कवर मैंने चेंज करा है, उसकी भी वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी। ये सारी वीडियो है ना डिस्क्रिप्शन में देख लेना, आई बटन में आपको सारी प्लेलिस्ट बना के मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप चेक कर लेना कि मैंने कहाँ कहाँ से कैसे कैसे पार्ट अरेंज करे हैं। तो इधर देखो आप, इधर देखो, इधर से बिल्कुल ब्रांड न्यू लग रही है, क्योंकि ये वाली हाउसिंग है जो मैंने आपको बताई थी, ये पड़ी है, ये वाली हाउसिंग है पीछे लगती है हमारी। ये पूरी हाउसिंग कंप्लीट मैंने चेंज कर दी है। ये स्पीडोमीटर का ऊपर वाला कवर है, ये भी मैंने चेंज कर दिया क्योंकि अंधा हो गया था, दिखता नहीं, क्योंकि हालांकि ये भी ख़राब हो रखा मेरा, इसको भी मुझे रिपेयर करवाना पड़ेगा, डिस्प्ले ख़राब हो गई इसकी, रिपेयर करवाना पड़ेगा। चल जाता है काम, इतना भी बुरा नहीं है। ये किलोमीटर देख लो, टोटल किलोमीटर कितना चल चुकी है, निन्यानवे हज़ार दो सौ छिहत्तर किलोमीटर चल चुकी है। तो भाई इतना चलने के बाद छोटा मोटा वेयर एंड टेयर आता है, कुछ चीज़ें टूट भी जाती है। तो ये है भाई कंप्लीट TVS PHOENIX। सारी चीज़ें बिल्कुल जो जो चीज़ें मैं आपको कंपनी में मिल जाती है ना वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको ये वाला मिरर अगर आपका ब्रेक हो गया तो आपको कंपनी में मिल जाएगा, ये ब्रेक हो गया तो ये आपको कंपनी में मिल जाएगा, डीलरशिप किसी भी कहीं पे भी डीलरशिप पे जाओ ये मिल जाएगा, ये वाला मिल जाएगा। स्टार में भी आता है, नई वाली स्पोर्ट में भी आता है, ये सारी चीज़ें विक्टर में भी आती है। तो ये चीज़ें कॉमन है, ये आपको मिल जाएगी। रही बात इधर से, इधर से आपको ये वाली प्लेट भी किसी भी गाड़ी की लग जाती है, ये वाली मिल जाएगी। हैंडल किसी गाड़ी का लग जाता है स्टार वगैरह का, वो भी आपको मिल जाएगा। ये वाले सॉकर है, ये आपको विक्टर के भी लग जाते हैं, इसमें स्टार सिटी प्लस के भी लग जाते हैं, वो भी लग जाएंगे। ये वाला जो मड कवर है, ये इसको फेंडर बोलती है कंपनी, फ्रंट फेंडर, तो ये भी आपको स्टार का या स्पोर्ट का लग जाएगा ईजिली। इधर से बात करें तो इधर से आपको क्या क्या चीज़ें नहीं मिलती है। ये वाले पीस है, ये वाले नहीं मिलते हैं। अगर आपको सिंगल पीस मिलता है तो सिंगल मंगा सकते हो, ये मिलता है, ये अलग से मिलता है, ये वाला अलग से मिलता है आपको, ये वाला अलग से मिलता है, तीन पीस में है। तो अगर सिंगल मिलता है तो सिंगल मंगा लो, अलग अलग मिल रहा है जो आपका डैमेज हुआ वो मंगा लो। मोस्टली डैमेज ये वाला होता है, तो इसका भी हाँ, मैंने आपको वीडियो बना के दे रखा है, तो वो भी आपको अकाउंट पे मिल जाएगा, वो भी देख लेना। बाकी सारी चीज़ें सोकर है, सिटी प्लस के लग जाते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाकी इधर से चेन कवर भी सिटी प्लस का लग जाता है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। इधर से मैं आपको बता दूँ तो क्या क्या चीज़ें आपको कॉमन मिलती है। ये वाला जो ऑटो टेंशनर है ये भी आपको कॉमन आता है, ये भी किसी भी ये स्टार सिटी प्लस वाला इसमें लग जाता है आराम से, कोई दिक्कत नहीं। इधर से ये जो मेन है ना ये असेंबली, ये अलग है इसकी सेपरेट। बाकी ये वाला कवर भी मिल जाता है। इधर से ये वाला जो गार्ड है ये भी स्टार सिटी प्लस वाला ही लगता है। बाकी इधर से ऐसा कुछ है नहीं जो नहीं मिलता हो। मैं आपको मोटी मोटी चीज़ें हैं ना जो मैंने आपको बता दी भाई, ये ये कॉमन है। आपको जनरल जो गाड़ी का रेगुलर चीज़ में चाहिए होती है वो वो चीज़ें कॉमन है, आपको वही चीज़ें रिक्वायर्ड होती है। बाकी ऐसा कुछ नहीं। किक वगैरह डैमेज हो रही है, किक ख़राब हो रखी है, फुटरेस्ट वगैरह, ये सिटी प्लस का लग जाता है, ये भी सिटी प्लस का लग जाता है, ये सिटी प्लस का लग जाता है। साइलेंसर है मोस्टली शायद मेरे हिसाब से सिटी प्लस का लग जाता है, क्योंकि आसपास उन्नीस बीस है, अगर थोड़ा बहुत भी उन्नीस बीस होना साइलेंसर ख़राब हो गया आपका तो वो सिटी प्लस का आपका मैकेनिक न्यू मंगा के ऑल्टर करके वो पूरा कंप्लीट लगा देगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब बाकी क्या बचा, कार्बोरेटर। कार्बोरेटर इसका अलग से आता है भाई, पल्सर वाला इसमें लग जाता है।
बहुत सारे भाइयों को कार्बोरेटर नहीं मिलता, कार्बोरेटर इसमें पल्सर वाला एज इट इज़ लग जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्पीडोमीटर जो जिन भाइयों को स्पीडोमीटर नहीं मिल रहा भाई, टीवीएस के नाम से नहीं मिल रहा ना, पारकोल कंपनी का आता है इसके अंदर, पारकोल कंपनी का आप बाहर से बाई करके लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बाईस सौ या तेईस सौ रुपये का पारकोल में मिल जाएगा, कंपनी में शायद छब्बीस सौ, सताईस सौ या अट्ठाईस सौ के अराउंड, मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, बाईस सौ से लेकर अट्ठाईस सौ के बीच में होगा, है ना। ये सारी चीज़ें हैं भाई जो मैंने आपको जनरल बता दी भाई, इस गाड़ी के बारे में चीज़ें नहीं मिल रही ना, अब यहाँ यहाँ से मंगा सकते हो। इसके बॉडी पार्ट के अलावा इंजन से रिलेटेड, सर्विस से रिलेटेड, चेन स्प्रोकेट वगैरह स्टार सिटी प्लस के इनके ईजिली लग जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं। थोड़ा बहुत स्पीड में अंतर आता है, माइलेज वगैरह का थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है, ज़्यादा भी नहीं, उन्नीस बीस का, तो आप वो लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। ये थे भाई सारे पार्ट जो चेंज हुए, ये पूरी कंप्लीट असेंबली चेंज हुई है। चेंज करने के पीछे का रीजन मैं आपको बताता हूँ। इसके ब्रेक डैमेज हो गए, देखो ये दो हज़ार पंद्रह में हमने जब गाड़ी ली थी ना, इसके साथ का ही है, पंद्रह का वेरिएंट है, इसके साथ वाला ही है, आज दिन तक नहीं टूटा। कितनी बार मैं गिर गया, छिल गया, लेकिन ये छिलता ही है, टूटा कभी नहीं। तो भाई ये होती है मजबूती, देख लो। जो बहुत बदनाम करते हैं ना टीवीएस को, और ये गाड़ी भाई टीवीएस अच्छी गाड़ियाँ नहीं बनाती भाई। मैं हमने चलाई गाड़ी, किलोमीटर मैंने आपको बताया कितना चली है, एक बार फिर से मैं बता देता हूँ आपको। किलोमीटर देखो आप, इतना चलने के बावजूद आज दिन तक ये जो हाउसिंग है ना, ये पूरा कंपनी फिटेड था, ये कभी चेंज नहीं हुआ, अब चेंज करवाना पड़ा। इसका रीज़न है क्योंकि ये आवाज़ करने लग गया था, इसके ब्रेकेट टूट गए, देखो इधर से, इधर से भी टूटा हुआ है, इधर से इसके ब्रेकेट टूटने की वजह से आवाज़ करने लग गया। और ये पीछे की हाउसिंग ये फट गई है, तो ये अच्छी नहीं लगती, थोड़ा सा सारी असेंबली नहीं लग रही, तो इसके चक्कर में इसको क्यों पुराना सा रखे, तो ये मैंने चेंज करवाई। लाइट चेंज करवाने का रीज़न है इसमें मॉइस्चर का इशू आ गया था, अब ये पता नहीं कहाँ से पेस्टिंग वगैरह लीक है इसकी, और ये छिल भी रखी तो अच्छी भी नहीं लगती क्योंकि हाउसिंग चेंज हो रही है। तो ये मंगाई, ये पंद्रह सौ रुपये की भाई, पंद्रह सौ रुपये की लाइट आती है। बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है विद पार्ट नंबर, आप कैटलॉग में जाके सारी चीज़ें चेकआउट कर सकते हो, और आप टीवीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके सारी चीज़ें मंगा सकते हो। बॉडी पार्ट सारे टोटल आपको वही मिल जाएंगे, इसका अलॉय से लेके डिस्क से लेके सारी चीज़ें आपको वहाँ मिल जाती है। डिस्क वगैरह का मैं बता दूँ, अपाची और विक्टर, विक्टर आती है, विक्टर में भी सेम ही लगता है, अपनी क्या बोलते हैं, विक्टर के अलावा सिटी प्लस आती है, उसमें भी सेम ही डिस्क आता है। तो डिस्क से रिलेटेड भी कोई दिक्कत हो तो वो भी आपको सेम ही गाड़ी के दूसरी गाड़ी के मिल जाएंगे पार्ट। तो भाई ये थी इसके ऊपर एक छोटी सी वीडियो, आई होप आप सारी चीज़ें समझ पाए होंगे कहाँ कहाँ से क्या क्या चीज़ें बाई करनी। बाकी मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।